आज हम Til ke Laddu बनाएंगे। Til ke Laddu सर्दियों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, शरीर में ताकत को बढ़ाता है, हड्डियों को मजबूती देता है, निरोग रखता है। हमें ज़रूर खाने चाहिए हमें सर्दियों में Til ke Laddu और बहुत स्वादिष्ट होता है। तो चलिए आज बनाते हैं खस्ता Til ke Laddu. गैस के ऊपर मैंने एक पैन लिया है, इसमें 250 ग्राम सफ़ेद तिल लेंगे। सभी चीज़ों को हम ग्राम में ही मेज़र करेंगे ताकि परफेक्ट लड्डू बन सके। तिल को हमें रोस्ट करना है थोड़ी देर, इसका कलर चेंज होने तक। अभी तिल से चटकने की आवाज़ आ रही है और इसका कलर भी चेंज हो गया है, मतलब ये अच्छे से रोस्ट हो गया है। तो इसे हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब फिर से हम सेम पैन लेंगे और 250 ग्राम मैंने ये मूंगफली लिया है। मूंगफली को भी थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से रोस्ट करना है। अभी इसका भी कलर चेंज हो गया है और इससे भी चटकने की आवाज़ आने लग गई है। तो अब हम इसे भी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और अब यहाँ पर मैंने 200 ग्राम बादाम लिया है। बादाम को भी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसका कलर चेंज होने देंगे ताकि इसमें क्रंचीनेस आ जाए और इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा। तो देख सकते हैं आप, बादाम का भी कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसे भी निकाल लेते हैं। तो सभी चीज़ों को मैंने रोस्ट कर लिया है। थोड़ी देर के बाद जब ये ठंडा हो जाए तो मूंगफली के छिलके को इस तरीके से हमें हटा लेने हैं। बहुत आसानी से ये हट जाता है। और बादाम को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे या फिर इसे मोटे ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने इसे इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है और मूंगफली को भी साफ़ कर लिया है। अब सभी चीज़ों को हमें एक साथ मिक्स कर लेना है ताकि लड्डू जब हम बनाएं तो सारी चीज़ें इक्वली मिक्स हो एक में। इस तरीके से सबको मैंने मिक्स कर लिया है। और अब चलिए इसकी चाशनी बनाते हैं। तो यहाँ पर कुल मिलाकर 700 ग्राम है ये। तो इसके लिए मैंने 400 ग्राम ये गुड़ लिया है। गुड़ की हम अब चाशनी बनाएंगे। तो एक पैन में हम 1 टेबल स्पून घी या फिर ऑयल ले लेंगे और इसमें सारा गुड़ डाल देंगे। फ्लेम को मीडियम कर लेंगे, लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से लगे नहीं। गुड़ धीरे-धीरे मेल्ट होने लगा है और अब देखिए चाशनी बनकर तैयार हो गया है। इसे बनाने में लगभग 4 मिनट लगे हैं। इसे हम चेक करेंगे पहले अच्छे से तैयार हुआ है या नहीं। इसे चेक करने के लिए एक बाउल में हम पानी लेंगे और उसके अंदर इसे डालेंगे। डालते के साथ आप देखेंगे कि ये बिल्कुल हार्ड हो गया है। इसे जब आप नीचे की तरफ छोड़ेंगे तो खट से आवाज़ आएगा, मतलब चाशनी बिल्कुल परफेक्ट बना है। अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देते हैं और इसमें फटाफट हम तिल और मूंगफली के मिक्सचर को डालेंगे और हमें जल्दी जल्दी इसे मिक्स करना है। ठंडा होने से पहले हमें इसके लड्डू बनाकर तैयार कर लेने हैं, नहीं तो ये फिर बाद में बनेगा नहीं। तो फटाफट मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अच्छी तरह से तिल और गुड़ मिक्स हो गया है। तो अब हम इसके जल्दी जल्दी लड्डू बनाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले एक बाउल में पानी लेंगे, हथेलियों पर लगाएंगे और इसका छोटा सा पार्ट लेंगे। इस तरीके से छोटे-छोटे बॉल बनाने हैं हमें।
और अब दोनों हाथों से इस तरीके से शेप देंगे इसे। और बस Til ke Laddu बनकर तैयार हो गए हैं। इस तरीके से सारे लड्डू मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं। ये देखिए, बिल्कुल खस्ता लड्डू बनकर तैयार हुआ है, एकदम परफेक्ट लड्डू बना है। बिल्कुल अंदर से क्रंची है ये, ऊपर से सॉफ्ट है। इस तरीके से आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए इस लड्डू की रेसिपी को। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.